सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक बेडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके ब्रिशब रासी वालों का आज का रासी फल यानी की 9 जून 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि ब्रिशब रासी वालों का आज का दिन कैसा बीतेगा इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुने और आज माने का प्रियास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहला है आपका दामपत्य जीबन मित्रों बैबाहिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय सामानी रहेगा आज के दिन अपने दामपत्य जीबन में आप उजले पहलू को देखने का प्रियास करें अपने दामपत्य जीबन में आज के दिन आप उजले पहलू का अनुभब करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपके बैबाहिक जीबन में आज के दिन आपको कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका समय अच्छा बीतने वाला है आज के दिन आपके शामने में पैसे कमाने का मौका पहले के मुकाबले कुछ जयादा आने वाला है और इस वजह से आज के दिन आर्थिक तौर पे आप इसके बाद है आपका कामकाज मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाणने से थोरा सा नीचे है आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो आप नए काम को सुरु करें नए काम को सुरु करने के दृष्टी कौन से कहीं कोई समस्या न करें क्योंकि जल्दिबाजी में अगर आप कोई फैसला करते हो तो यह आपके कामकाज को खराब कर देगा इस बात को आप याद रखें इसके बाद है आपका घर पड़िबार मित्रों पाड़िबारिक जीवन के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने घर पड़िबार में सभी लोगों के शाथ अपने शम्बंध को आप अच्छा बेहतर और मजबूत करने का प्रयास करें अगर आपके घर पडिवार में कोई विक्ती आपसे नाराज हो आपसे नाखुस हो तो आज के दिन उस विक्ती के साथ भी अपने शंबंध को आप बेहतर करें इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कोन से आपका शमय सामानने रहेगा आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम शंबंध सामान्नी होने के बावजूद बहुत जयादा बहतर और शांदार हो जाएगा इसके बाद है आपका स्वास्त मित्रों स्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान्नी रहेगा नजयादा बहतर नजयादा खराब आज के दिन आपको अपने रहन सहन अपने खान पान के प्रतिशावधान रहना होगा आप में से जो भी लोग नसा पान करते हों धुम्र पान करते हों सराब का शेबन करते हों तो आज के दिन आप ये सब बिल्कुल भी न करें अन्य था आपका श्वास्त आपका शाथ नहीं देगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है भुरा और सलेटी आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है नो यनी की नाइन इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बेहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामानी है आज के दिन आप गडीब लोगों की शहायता करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकाग्रता के शाथ आपका शमय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जिग सेयर कर दें धन्यवाद